तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्यों आपको कोई इन्वेस्टर पैसा देगा आपके स्टार्टअप बिजनेस के लिए और किस तरीके से आप प्रिपेयर कर सकते हो, अच्छी तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हो ताकि आप जब इन्वेस्टर को पिच करोगे, अप्रोच करोगे तो आपको फंडिंग मिलने का चांसेस बढ़ेगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं और नए नए कौशल सीखना चाहते हैं जो आपको मदद करेंगे नौकरी मिलने में, बिजनेस शुरू करने में या स्वरोजगारी बनने में, तो रजिस्टर करें skillyogi डॉट कॉम पे और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आपको बताइएगा कि आप कोशिश कर रहे हो अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को, अपने सपने को साकार करने के लिए, जिससे बहुत सारे लोगों का, हज़ारों लाखों लोगों को मदद मिलेगी और इससे आप पैसा भी कमाओगे। और इसके लिए जब भी आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हो या कोई भी अच्छा काम करना चाहते हो, वहाँ पे पैसा चाहिए होता है, उस वहाँ पे पूंजी चाहिए होता है, वहाँ पे सारी चीज़ें चाहिए होती है, आपको मदद चाहिए होती है उस चीज़ को बनाने के लिए, उस चीज़ को ज़मीन पे उतारने के लिए। और जब आप स्टार्टअप शुरू कर रहे हो तो हर चीज़ की किल्लत होती है, पैसे की किल्लत होती है, रिसोर्सेज की किल्लत होती है, बहुत सारी चीज़ों की किल्लत होती है। तो इस जगह पे इन्वेस्टर आपको मदद कर सकता है पूंजी के साथ, आपको रिसोर्सेज के साथ, आपको नेटवर्क के साथ, जिससे आप अपने बिजनेस को खड़ा कर सकते हो, ज़मीन पे उतार सकते हो। और यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि जब भी आप किसी इन्वेस्टर के पास जा रहे हो, अगर आप अगर राजा की तरह जाते हो कि हाँ मैंने कुछ किया है, आप मुझे मदद कीजिए ताकि मैं भी आपको मदद करूँ कि आप जिससे पैसा कमा सकते हो, तो आपको फंडिंग मिलने का चांसेस ज़्यादा रहता है। अगर आप ऐसी ही कटोरा लेके चले जाते हो कि हाँ सर जी सर जी फंडिंग दे दो, फंडिंग दे दो, फिर आपको वैसे ही आपको ट्रीटमेंट मिलेगा, वैसे ही आपसे बर्ताव करेंगे लोग। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। तो अभी हम कुछ बातों के बारे में डिस्कस करेंगे, कुछ पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि आपको फंडिंग मिलेगा या नहीं मिलेगा और क्या आपको फंडिंग चाहिए। तो कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब आप किसी इन्वेस्टर के पास जा रहे हैं। पहला पॉइंट ये है कि आपके पास क्या कोई प्रोटोटाइप है या सिर्फ आइडिया है। अगर आपके पास प्रोटोटाइप है, प्रोटोटाइप का मतलब जिस चीज़ को आप बेचना चाहते हैं, कोई प्रोडक्ट या सर्विस है, उसका आपके पास डेमो है या आप सिर्फ सोच रहे हो कि हाँ ऐसा करेंगे तो वैसा होगा। क्योंकि अगर आपके पास प्रोटोटाइप है तो इन्वेस्टर आपको ज़्यादा सीरियसली लेंगे। अगर आपके पास सिर्फ आइडिया है तो फिर आइडिया कोई आपका सोचने का नज़रिया अलग होगा, मेरा सोचने का नज़रिया अलग होगा। तो इस जगह पे इन्वेस्टर आपको उतना सीरियसली, उतनी गंभीरता से नहीं लेगा। दूसरा पॉइंट, क्या आपका स्टार्टअप पैसा कमा रहा है, मतलब आप जिस जो बिजनेस आपने शुरू किया वहाँ पे आमदनी हो रही है। अगर नहीं हो रही है तो कब तक आप आमदनी शुरू करेंगे? क्योंकि शुरू में हर एक बिजनेस में ऐसा होता है कि आमदनी नहीं होती है, खर्चा जा-, जाते रहता है, जाते रहता है। इससे बहुत सारे इन्वेस्ट स्टार्टअप्स का, एंटरप्रेन्योर्स का पसीना निकलता है कि अरे भाई मैं तो इतना इन्वेस्ट कर दिया, इतना समय मैंने लगा दिया, पर कोई पैसा मुनाफा कुछ नहीं आ रहा है। तो इस जगह पे आपको थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा और इस जगह पे आपको ये पता होना पड़ेगा कितने दिन में आप पैसा कमाना शुरू करेंगे। और तीसरा पॉइंट ये है कि आपका जो बिजनेस है वो ब्रेक इवन कब करेगा या कब मुनाफा कमाना शुरू करेगा, क्योंकि आप तो 10 साल 20 साल तक पैसा ऐसे गंवा नहीं सकते हो, क्योंकि सबके पास उतना पैसा नहीं रहता है। यहाँ पे आपको ये साफ करना पड़ेगा कि आप कितने दिन में पैसा कमाओगे, कितने दिन में मुनाफा कमाओगे। 6 महीना हो सकता है, 3 महीना हो सकता है, अ, 12 महीना हो सकता है, ये आपके पास जानकारी होनी पड़ेगी। उसी के साथ साथ चौथा पॉइंट ये है कि आपके बिजनेस में जो बिजनेस आप जो कर रहे हो वो स्केलेबल बिजनेस है, उसको क्या आप फैला सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं। जैसे मैकडॉनल्ड्स है, वो मैकडॉनल्ड्स आप दिल्ली में भी 50 सेंटर खोल सकते हो, पूरे हिंदुस्तान में पाँच लाख भी खोल सकते हो, क्योंकि एक ही चीज़ कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट के आप कर सकते हो। आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका बिजनेस क्या स्केलेबल है या आप स्केलेबल नहीं कर सकते हो। उसी के साथ पांचवा पॉइंट आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप अपने बिजनेस, आप जो बिजनेस कर रहे हो वो क्या सिर्फ छोटा एक बिजनेस है या उसको बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जैसे वेडिंग फोटोग्राफी को अगर ले लेते हैं, वेडिंग फोटोग्राफी को आप स्केल नहीं कर सकते हो, इसको कॉपी नहीं कर सकते हो। मैकडॉनल्ड्स जहाँ पे बर्गर बनाते हैं उसको तो कॉपी कर सकते हो, बट वेडिंग फोटोग्राफी को नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये व्यक्ति विशेष करता है, उसकी जो क्रिएटिविटी होती है उसके ऊपर उसका वेडिंग फोटोग्राफी का स्टाइल, उसका आउटपुट जो है, क्वालिटी जो है उसके ऊपर मैटर करता है। यहाँ पे आपको ये चीज़ ध्यान में रखना पड़ेगा। छोटा बिजनेस करना कोई ख़राब बात नहीं है, छोटा बिजनेस करना एकदम ख़राब बात नहीं, पर अगर आप छोटे बिजनेस, स्मॉल बिजनेस को अगर ले जाते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरशिप या रिटेलिंग, इसका अगर आइडिया अगर आप लेके जाते हैं जो स्केलेबल नहीं है, तो इन्वेस्टर आपको उतना तवज्जो नहीं देंगे। और छठा पॉइंट, क्या आपके पास एक बिजनेस है, मतलब एक बिजनेस है या एक प्रॉपर बिजनेस है आपके पास? बिजनेस में छह चीज़ें जो होती है वो आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। एक तो है कि आपके पास क्या टीम है, दूसरा सिस्टम है, और तीसरा जो है कानूनी बचाव, लीगल ऑप्शंस। अगर कोई आपको सू करता है, कोई अगर आपके ऊपर केस करता है, तो आपके पास क्या लीगल ऑप्शंस है, प्रोटेक्शन है। उसके साथ साथ संचार, टीम के अंदर संचार, जो कंपनी है कंपनी के साथ आपका कस्टमर का संचार कैसा है, कम्युनिकेशन कैसा है, और कैश फ्लो आपका कैसा है, क्योंकि कैश फ्लो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिस जिससे आपका बिजनेस जिंदा रहेगा। उसी के साथ साथ आपका प्रोडक्ट या सर्विस जो है, उत्पाद जिसे कहते हैं, वो कैसा है, उस पर आप कितना रिसर्च कर रहे हैं, क्यों आपका प्रोडक्ट कोई खरीदने वाला है। तो ये छह चीज़ जो है वो हर बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा कोई भी बिजनेस जो है वो फेल हो जाएगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। सातवां पॉइंट है आपकी एग्जिट स्ट्रैटेजी क्या है, आपकी एग्जिट रणनीति क्या है, क्योंकि आपने एक बिजनेस शुरू किया है, आप क्यों बिजनेस शुरू करना चाहते हैं? पाँच साल बाद, दस साल बाद आप उसको क्या आईपीओ करना चाहते हैं, उसको बेचना चाहते हैं, प्राइवेट इक्विटी को लेके आना चाहते हैं, वीसी को लेके आना चाहते हैं। यहाँ पे एग्जिट स्ट्रैटेजी, एग्जिट रणनीति आपको साफ करनी पड़ेगी ताकि इन्वेस्टर भी उसी तरीके से खुद को प्रिपेयर करेगा, उसी तरीके से तरीके से खुद को तैयार करेगा। और आठवां पॉइंट ये है कि आप अपना पैसा लगा रहे हैं क्या? आप बिजनेस कर रहे हैं, खुद का पैसा आपने लगाया? अगर आपने खुद का पैसा नहीं लगाया, दूसरे से पैसा मांग के अगर कर रहे हो, मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि पूरा घर बार घर बार बेच के करना है, बट अगर आप खुद का पैसा नहीं लगा रहे हो खुद के आइडिया के ऊपर, तो दूसरा कोई क्यों आपके आइडिया के ऊपर पैसा लगाएगा, दूसरा कोई आप पे क्यों भरोसा करेगा आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए? ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। नौवां पॉइंट है आपके प्रतियोगी कौन है। अगर आप कहते हैं कि हमारा कोई प्रतियोगी नहीं है, बहुत इनोवेटिव है, तो या तो फिर आप समय से बहुत आगे हैं या समय से बहुत पीछे हैं, क्योंकि हर एक चीज़ का प्रतियोगी होता है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपका प्रतियोगी होगा, और ये चीज़ आपको एकदम बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि आपका प्रतियोगी कौन है। दसवां पॉइंट ये है कि क्या आपके पास बचाव क्या है, क्या तरीके हैं दूसरों से, आपकी जो प्रतियोगी है उनसे बचाव के क्या-क्या तरीके हैं, किस तरीके से आप अपने बिजनेस को दूसरों से बचा सकते हैं, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। कुछ भी हो सकता है, आपके पास पैटेंट हो सकता है, डिलीवरी सिस्टम हो सकता है, प्राइसिंग हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, पर आपको ये पता होना पड़ेगा कि आपको आपके बिजनेस को दूसरों से, आपके प्रतियोगी से क्या अलग बनाता है। ग्यारहवां पॉइंट है, आपका बिजनेस क्या पंद्रह साल बाद ज़िंदा रहेगा? क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं कि तीन साल बाद मैं कंपनी बंद कर दूंगा तो फिर फ़ायदा क्या होगा, इतना आप काम कर रहे हो, इतना मेहनत कर रहे हो, इतना पैसा लगा रहे हो, इतना समय दे रहे हो, फ़ायदा क्या हो रहा है? यहाँ पे ये चीज़ आप खुद को पूछें कि क्या आपका बिजनेस पंद्रह साल बाद रहेगा, जो टेक्नोलॉजी जिस जगह पे आप बिजनेस कर रहे हो वो क्या फैलेगा, वो क्या बढ़ेगा, ये चीज़ आपके पास क्लियर होनी चाहिए, साफ होना चाहिए। बारहवां पॉइंट ये है कि क्या आपको फंडिंग की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि फंडिंग की ज़रूरत नहीं होती है, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हाँ फंडिंग लेंगे तो पूरा सब कुछ चेंज हो जाएगा, इन्वेस्टर आएगा तो सब कुछ चेंज हो जाएगा। तो यहाँ आप खुद से पूछें कि क्या आपको फंडिंग की ज़रूरत है, और अगर है तो फिर कितनी फंडिंग चाहिए। तेरहवां पॉइंट ये है कि कितनी फंडिंग चाहिए, कितना पैसा चाहिए, क्योंकि अगर आप चले गए इन्वेस्टर के पास, इन्वेस्टर ने पूछा, मेरे साथ ऐसा हुआ था, मैं मैं बाद में बताऊंगा आपको, वो ये है कि मैंने पूछा था कि फंडिंग चाहिए, तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है, बहुत अच्छा आइडिया, बहुत सही है, कितना फंडिंग चाहिए? तो मैं बोला पता नहीं, <laughs> कंफ्यूज था। तो यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि कितनी फंडिंग आपको चाहिए। चौदहवां पॉइंट, क्या आपका बिजनेस का जो हिसाब किताब है वो सही है? इसका मतलब ये होता है कि आपको बजट का पूर्वानुमान करना पड़ेगा, बजट फोरकास्टिंग करना पड़ेगा कि अभी मेरा इतना खर्चा हो रहा है, दो महीने बाद इतना खर्चा होगा, तीन महीने बाद इतना खर्चा होगा, ये चीज़ जो है वो क्लियर होना चाहिए। उसी के साथ साथ आपको ये पता होना चाहिए कि आपको कितना पैसा चाहिए आपके बिजनेस को बढ़ाने के लिए, उसको ग्रो करने के लिए। उसी के साथ साथ अगर आपको फंडिंग मिलता है तो उस फंडिंग का पैसा कहाँ लगाएंगे, कहाँ निवेश करेंगे, ये चीज़ क्लियर होना चाहिए। ये तीन सवाल आपको इन्वेस्टर पूछेगा अगर आप किसी इन्वेस्टर के पास जाते हैं, और इसका अगर जवाब आपके पास नहीं होता, एक भी एक भी पॉइंट का अगर जवाब आपके पास नहीं होता तो इन्वेस्टर आपको उतना सीरियसली नहीं लेगा। उसी के साथ साथ पंद्रहवां पॉइंट ये है कि क्या आपके पास आईपी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, पैटेंट है, ट्रेडमार्क है, जो दूसरा कोई कॉपी नहीं कर सकता, डुप्लीकेट नहीं कर सकता। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है जो लोग आपसे चुरा ना सके तो फिर आपके पास क्या अलग है, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। उसी के साथ साथ सोलहवां चीज़ जो है वो ये है कि आपके पास क्या विशेषज्ञता है, क्या एक्सपर्टीज़ है, क्या चीज़ आप लेके आ रहे हैं, आप जो बिजनेस कर रहे हैं आप में क्या ऐसा खास है जो आपके बिजनेस को मदद करेगा बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए। यहाँ पे ये चीज़ आप खुद से पूछें। सत्रहवां पॉइंट ये है कि आप क्यों कर रहे हैं, क्यों कर रहे हो, पैसा कमाने के लिए, तो फिर आप जॉब कर सकते हो, क्यों कर रहे हो? यहाँ पे क्यों जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये आपको क्लियर होना पड़ेगा क्यों कर रहे हो, उसका कारण क्या है। उसी के साथ साथ अगर आपको अठारहवां पॉइंट ये है, फाइनल पॉइंट ये है कि अगर आपको फंडिंग नहीं मिलती है तो फिर आप क्या करोगे। अगर आप कहते हो कि फंडिंग नहीं मिली तो बिजनेस बंद कर देंगे, तो फिर इन्वेस्टर तो बोलेगा भाई इसको अगर पैसा दस दिन बाद खत्म हो जाता है, दस महीने बाद खत्म हो जाता है, तो मेरा पैसा भी डुबा के निकल जाएगा, तो <laughs> यहाँ पे आपको कोई पैसा नहीं देगा। इस जगह पे आपको ये क्लियर होना पड़ेगा कि अगर आपको फंडिंग नहीं मिलती है तो फिर आप क्या करोगे। तो उसी के साथ साथ ये जो अठारह पॉइंट थे, थोड़ा सा लंबा होगा तो होगा, क्या करें, आपके लिए बना रहे हैं, अच्छा चीज़ बनाएंगे। तो यहाँ पे अगर ये अठारह पॉइंट के बाद आपको समझ में आ जाएगा कि आपका बिजनेस कहाँ पे है, आपका आइडिया कहाँ पे है और क्या आपको फंडिंग मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, आप निवेशक के तरीके से सोचें कि अगर आपके पास ऐसा कोई बिजनेस आइडिया लेके आता है कि आप उसको पैसा देंगे, अगर देंगे तो फिर आप जाइए निवेशक के पास, उनसे बात कीजिए, एक पिच डेक लेके जाइए लिंक्डइन के ज़रिए या ईमेल के ज़रिए या फ़ोन के ज़रिए उनके साथ जुड़े, उनको अपना जो स्टार्टअप आइडिया है पिच करें और उसी तरीके से आप अपने बिजनेस आइडिया को आगे लेके जा सकते हैं।